के प्रॉब्लम। सबसे पहला होता है resistance के कॉम्बिनेशन वाला। तो यहाँ पे दो resistance लगे हैं आर वन are to. अगर इसको ऐसे देखो तो हम बोलते हैं इस कॉम्बिनेशन को सीरीज कॉम्बिनेशन, और इक्विवेलेंट resistance कितना आता है, R one plus R two आता है। फिर एक कॉम्बिनेशन ये वाला होता है बच्चों जिसमें दो resistance ऐसे लगे होते हैं, देखने में समझ में आ रहा है कि आर वन are to कौन से कॉम्बिनेशन में है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। पैरेलल कॉम्बिनेशन का formula one by R E is equals to one by R one plus one by R two. इसका एक शॉर्टकट होता है बच्चों, R E is equals to R one R two upon R one plus R two. भैया आज का वीडियो तेज चलेगा, पेन कॉपी निकाल लो, तेजी से तभी समझ में आएगा, जिसको करंट इलेक्ट्रिसिटी नहीं आता आज समझा दूंगा थोड़े से टाइम में, पेन कॉपी निकाल लो। तो सीरीज में resistance R one R two equivalent हो गया R one plus R two, parallel में आर वन are to तो इक्विवेलेंट हो गया one by R is equals to one by R one plus one by R two, या R is equals to R one R two upon R one R two upon R one plus R two. ये पैरेलल का शॉर्टकट। ओके, अब स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चन जल्दी जल्दी। इसके बाद सर्किट वाले क्वेश्चन भी लेना है। तो इसका दो हज़ार पंद्रह में जो क्वेश्चन आया है बोर्ड में आपके, तो दो हज़ार पंद्रह क्वेश्चन कुछ ऐसा है, ऐसा कुछ क्वेश्चन बोर्ड में आया हुआ है। इसको बोला है बारह ओम, इसको बोला है छह ओम, इसको बोला होगा चार ओम, बिल्कुल सही, और इसको बोला है दो ओम, और इसको बोला है कितना कितना अरे पांच ओम। चलिए भाई, इस टर्मिनल और इस टर्मिनल के बीच में इक्विवेलेंट resistance निकालना है। जब यहां से यहां आगे बढ़े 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 बढ़े, यहां से यहां के बीच में देखो तीनों resistance किसमें दिख रहे हैं, पैरेलल में। तो सबसे पहले इनको सॉल्व करो, इन तीनों को, ये तीनों पैरेलल में आओ। तो one by R E is equals to one by R one plus one by R two plus one by R three. तीन में वो शॉर्टकट वाला फॉर्मूला वर्क नहीं करेगा। एल सी एम कितना हो जाएगा बारह, यहाँ छह के लिए मल्टीप्लाइड बाई टू, फोर के लिए multiplied by three, one two three three six six by twelve, ये कितना हो गया वन बाई टू। ये वन बाई आर ई की वैल्यू है, ये बात ध्यान रखनी है। तो आर ई की वैल्यू कितनी आएगी टू। मतलब इन तीनों का equivalent resistance one by R one, one by R two, one by R three से निकाल के कितना आता है टू। तो इन तीनों को यहां से रिप्लेस करके इन तीनों को यहां से रिप्लेस करके हम कितना resistance लगा सकते हैं, टू ओम का लगा सकते हैं। अब देखो एक्स से चले और कहां पहुंचे, वाई पे। तो एक्स से वाई चलने में ये तीनों resistance किसमें दिख रहे हैं, सीरीज में। जब रास्ता सेम हो, ऐसे एकदम सेम रास्ते पे चल रहे हो, तो कॉम्बिनेशन को सीरीज बोलते हैं। चाहो तो यहां से एक करंट निकाल के देख लो, आई, यही करंट I यहां बढ़ा, यही करंट I यहां गया, यही करंट I यहां गया, तीनों में करंट सेम है, रास्ता सेम है, तो कॉम्बिनेशन कौन सा होता है, सीरीज। तो आर इक्विवेलेंट का फॉर्मूला सीरीज का R one plus R two plus R three, तो two plus two plus five, दो दो चार पांच, कितना हो गया नौ। तो final answer will be nine ohm. Question खत्म। तो टू थाउजेंड फिफ्टीन में सिंपल सा क्वेश्चन आया था। इसके बाद टू थाउजेंड फोर्टीन का क्वेश्चन ले लेते हैं जो आया बोर्ड में आपके। टू थाउजेंड फोर्टीन का जो क्वेश्चन आया बोर्ड में वो कुछ ऐसा है, यहाँ पे पॉइंट ए बना है, और ये पॉइंट बी बना है, resistance है three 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 five four six और ये पॉइंट डी। बोला है इक्विवेलेंट resistance निकालिए। ध्यान से देखो ये तीनों किसमें दिखाई पड़ रहे हैं, पैरेलल में। तो पैरेलल के formula one by R E is equals to one by R one plus one by R two plus one by R three. तो एल सी एम हो गया three, one plus one plus one कितना हुआ थ्री, थ्री बटे थ्री वन। तो वन बाई आर ई की वैल्यू आई वन, तो आर ई की वैल्यू भी कितनी आएगी वन। अरे one by three one by three one by three आ गया। यानी इन तीनों resistance को यहाँ से रिप्लेस करके हम resistance लगा सकते हैं कितना, वन ओम का। फिर हम आगे बढ़े, ये दोनों साथ में सीरीज में दिख रहे हैं, पर ये दोनों किसमें हैं, पैरेलल। तो फोर और सिक्स पैरेलल में, तो one by R E is equals to one by four plus one by six, L C M कितना हो जाएगा ट्वेल्व, फोर और सिक्स का L C M twelve, four three जा ट्वेल्व तो थ्री, सिक्स टू जा ट्वेल्व तो टू, पांच बटे बारह। इसको उल्टा one by R E is equals to पांच बटे बारह, तो R E is equals to हो जाएगा बारह बटे पांच, बारह बटे पांच, फाइव टू जा ten, twenty, five four जा ट्वेंटी, टू पॉइंट फोर। तो इन दोनों को रिप्लेस करके हम लगा सकते हैं resistance two point four ohm का, टू पॉइंट फोर ओम का। अब ये तीनों देखो एक लाइन में है, मतलब किसमें है, सीरीज में है, तो इनका आंसर सीधा निकाल सकते हैं R equivalent is equals to one plus five plus two point four. Series का फॉर्मूला क्या है, R one plus R two plus R three, तो जोड़ देंगे one five six plus two point four कितना हो गया एट पॉइंट फोर ओम। तो इस तरह से हम लोग सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन सॉल्व कर सकते हैं। एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, कोई बोर्ड में आया हुआ टू थाउजेंड थर्टीन का ले लेते हैं। टू थाउजेंड थर्टीन में कौन सा क्वेश्चन आया था, हाँ वाह वाह बहुत बढ़िया क्वेश्चन, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हुआ, टफ नहीं हुआ, कॉम्प्लेक्स हुआ। टफ कहाँ आता है बोर्ड में, ये तो निकाल दो मन से कि बोर्ड में टफ क्वेश्चन आएगा। कॉपी पेन उठा लो, आज स्पीड में चलेगा वीडियो। अभी इसके बाद तुमको सर्किट सॉल्विंग भी सिखाएंगे। Six four ohm four ohm four ohm four ohm two ohm two ohm two ohm, वाह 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 बहुत सुंदर। अब हमसे पूछा equivalent resistance between A and B. चलो भाई ए से निकले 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 निकले। अब यार ये अजीब सा कॉम्बिनेशन है। अब सुनो, ये पूरा सिस्टम, ये पूरा सिस्टम और ये बीच वाला तीनों किसमें हो गए, पैरेलल में। ये तीनों, इन तीनों का सिस्टम इसके साथ किसमें है, पैरेलल में। एक काम करते हैं, यहां से कुछ करंट ले आओ आई, वो करंट यहाँ पे बटा, कुछ करंट यहाँ गया, कुछ यहाँ गया, कुछ यहाँ गया। जैसे बोलते हैं यहाँ I one गया, यहाँ आई टू गया, यहाँ I three. तो देख I one यहाँ भी जाएगा, I one इसमें भी जाएगा, I one इसमें भी। ये तीनों किसमें हैं, एक लाइन में है। जब भी करंट एक हो सब में, करंट क्या हो एक, तो कौन सा कॉम्बिनेशन होता है, सीरीज। मतलब ऊपर वाले तीनों सीरीज में है, तो ऊपर वाले का इक्विवेलेंट हो जाएगा four plus four plus four, कितना हो गया ट्वेल्व ओम। इसी तरह से यहाँ पे देखो करंट I आया, I one ऊपर गया, आई टू इधर, I three इधर, तो I three इसमें भी जाएगा, I three इसमें भी, यहां से घूमता हुआ I three इसमें भी। इन तीनों में भी करंट क्या है, सेम। जब यहां से आगे बढ़े ना, रास्ता देखो, अगर सेम रास्ते पे चल रहे हैं, अगर सेम रास्ते पे चल रहे हैं तो सीरीज, जैसे यहां से यहां आए तो सेम रास्ता चल रहा है, तो दो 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 किसमें हो गए सीरीज, तो यहां से इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा two plus two plus two, four two six ohm. तो ये ऊपर वाले तीनों हटा के आप लगा सकते हैं ट्वेल्व, ऊपर के तीनों हटा के आप एक resistance लगा सकते हैं, कितना ट्वेल्व, और नीचे के तीनों हटा के आप लगा सकते हैं एक resistance, कितना आया है सिक्स, तो नीचे वाला लगा दिया मैंने सिक्स ओम और बीच वाला कितना था फोर ओम। अब देखो ये तीनों साफ साफ दिखाई पड़ रहे हैं, किसमें है, पैरेलल में है। तो one by R equivalent is equal to लगा सकते हैं one by twelve plus one by four plus one by six, L C M हो जाएगा ट्वेल्व, यहाँ पे वन फोर थ्री जा ट्वेल्व तो ऊपर थ्री, सिक्स टू जा ट्वेल्व तो two, one three four, four और टू सिक्स, सिक्स बटे ट्वेल्व तो कितना हो गया वन बाई टू, तो वन बाई आर ई हो गया वन बाई टू, तो आर ई की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू ओम। यानी इन तीनों को यहां से हटा के हम लगा सकते हैं सीधा टू ओम का resistance. अब देखो five two six five two six five two six किसमें हो गए, सीरीज में हो गए। अब फाइव टू सिक्स सीरीज में हो गए तो आर इक्विवेलेंट क्या लिख सकते हैं, five plus two plus six, five two seven seven six thirteen, तो फाइनल आंसर is thirteen ohm. तो इस तरह से सीरीज पैरेलल का सर्किट आप सॉल्व कर सकते हैं जो बोर्ड में आ रहे हैं। और कोई अच्छा बोर्ड में आया हुआ तो देख लें। चलिए एक और ले लेते हैं, ICSE टू थाउजेंड ट्वेल्व का आखिरी क्वेश्चन ले रहे हैं हम इस तरह का इक्विवेलेंट resistance वाला। ये थ्री ओम, मैंने स्टार्टिंग में ही वार्न कर दिया था कि आज की स्पीड ज्यादा रहेगी। Q P three ten ten five two. चलो भाई स्टार्ट करते हैं। अब यहां से हम आगे बढ़े, मान लो यहां से करंट I आया तो यहां पे करंट डिवाइड होगा, कुछ I one इधर जाएगा कुछ आई टू इधर जाएगा। भाई यहाँ पे करंट को दो रास्ते दिख रहे हैं। अब जो आई टू इसमें गया वही करंट इसमें आएगा कि नहीं? देखो आई टू बढ़ता हुआ यहाँ आया, बढ़ता हुआ यहाँ आया, यहाँ से जब ऊपर चले तो रास्ता सेम है कि नहीं, करंट सेम है कि नहीं, मतलब ये दोनों किसमें हो गए, सीरीज में हो गए। तो सीरीज में इक्विवेलेंट resistance का फॉर्मूला क्या है, R one plus R two, तो टेन प्लस टेन कितना हो गया ट्वेंटी। तो इन दोनों को हम सीधा यहाँ से हटा के कितना resistance लगा सकते हैं, एक बार में ट्वेंटी ओम का resistance लगा सकते हैं। यहाँ से लगा दिया ट्वेंटी। अब ट्वेंटी और फाइव साफ साफ दिख रहे हैं किसमें है, पैरेलल में है। तो पैरेलल के लिए one by R is equals to one by twenty plus one by five, L C M कितना हो गया ट्वेंटी, वन और फाइव फोर ट्वेंटी फोर, five by twenty, तो ये कितना हो गया वन बाई फोर, यानी आर कितना हो जाएगा फोर, वन बाई are कितना आया वन बाई फोर। मतलब इन दोनों को हटा के आप यहाँ पर resistance कितना लगा सकते हो, फोर ओम का। अब साफ साफ दिख रहे हैं तीनों किसमें हो गए हैं, सीरीज में। तो अगर ये तीनों सीरीज में हो गए हैं तो resistance इक्वल कितना हो जाएगा three plus four plus two, सात दो नौ, तो आंसर हो गया नौ ओम। समझ में आ गया। चलिए ये बात हुई हम लोग की इक्विवेलेंट resistance. अब बात करते हैं जब हमें कोई सर्किट सॉल्व करने को कहता है। सर्किट सॉल्व करने के लिए सिर्फ एक लॉजिक आपको बता देता हूं, V is equals to I R पढ़ रखी है, V is equals to I R ऐसे पढ़ रखी है, पढ़ रखी कि नहीं पढ़ रखी है, इसके अंदर की कंसेप्ट क्वेश्चन करते हुए समझ में आएंगे। चलिए क्वेश्चन उठा लेते हैं कोई बोर्ड में आया हुआ। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग ICSE टू थाउजेंड सिक्सटीन के क्वेश्चन से। टू थाउजेंड फिफ्टीन है, टू थाउजेंड सिक्सटीन से करते हैं यार, है ना। चलो टू थाउजेंड सिक्सटीन का ये क्वेश्चन रहा मेरे पास, वाह वाह। टू थाउजेंड सिक्सटीन का क्वेश्चन आया हुआ है सर्किट का। टू थाउजेंड सिक्सटीन का क्वेश्चन है कि एक बारह वोल्ट की बैटरी है और एक resistance है, इंटरनल resistance, यहाँ पे चार ओम, यहाँ पे छह ओम, फोर सिक्स दो ओम बारह वोल्ट, ये टू थाउजेंड सिक्सटीन में आया। ये दो ओम बगल में लिखा होता है, इसको हम लोग बोलते हैं internal resistance, small R. Battery के बगल में जो resistance लिखा हो इसको स्मॉल are से डोनेट करते हैं, इंटरनल resistance बोलते हैं। क्वेश्चन पूछा है करंट बताइए, करंट इन सर्किट, और पूछा है terminal voltage, terminal voltage सुना होगा ना टर्म, बहुत पूछा जाता है terminal voltage. और क्या पूछा है? और पूछा है potential difference in six ohm resistance. और क्या पूछा है? और पूछा है energy spent per minute in four ohm resistor, per minute in four ohm resistor, per minute in four ohm resistor. Start किया जाए सवाल। सबसे पहला सवाल है करंट का। देखो करंट निकालने के लिए किसी भी सर्किट क्वेश्चन में सबसे पहले इक्विवेलेंट resistance निकालो। कैसे निकालोगे? ये सेल का पॉजिटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव टर्मिनल। पॉजिटिव टर्मिनल से हमेशा करंट बाहर आता है। यहां से करंट बाहर आया आई, ये निकला आई, इसमें गया आई, इसमें गया आई, इसमें गया आई, अरे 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 इसमें भी गया आई। इस वाले resistance करंट कितना है आई, इसमें करंट कितना है आई, इसमें करंट कितना है आई। अगर तीनों resistance में करंट सेम है तो वो सीरीज है, रास्ता भी देखो सेम है। जब तक एक ही रास्ते को फॉलो करो तो वो सीरीज, यानी ये तीनों रेजिस्टर किसमें है सीरीज। तो इक्विवेलेंट resistance कितना हो जाएगा four plus six plus two, चार छह दस दो बारह। तो पूरे सर्किट को अगर हम देखें तो resistance कितना है बारह। अब जो ये सेल होती है ना, सेल को एक एक resistance दिखाई नहीं पड़ता, सेल को दिखाई पड़ता है इक्विवेलेंट resistance. तो सेल ने टोटल resistance देखा कितना है बारह ओम। सेल के पास total potential, total potential, cell के पास टोटल पोटेंशियल कितना है बारह वोल्ट। तो सेल से जो करंट निकलेगा कैसे निकालोगे V by are. कैसे निकाला? V is equals to I R. Cell के लगा दिया I is equals to V by R. Cell के पास टोटल पोटेंशियल है बारह, सीरीज का resistance बारह, बारह बाई बारह, वन एम्पियर। तो सीरीज में जो करंट है पहला आंसर आ चुका है कितना है वन एम्पियर। वन एम्पियर का करंट यहां से निकला। तो ये जो I है इसको हम लिख सकते हैं वन एम्पियर, यहां पे भी करंट कितना वन एम्पियर, यहां भी करंट कितना वन एम्पियर, यहां पे भी करंट, यहां पे भी करंट वन एम्पियर। अब देखो सेल से वन एम्पियर निकला और सेल में वापस कितना गया वन एम्पियर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, जितना सेल से करंट निकलता है उतना ही अंदर जाता है। हो गया। फिर पूछा है terminal voltage. अगला सवाल है terminal voltage. Terminal voltage, तो terminal voltage का फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। terminal voltage का फॉर्मूला है E minus I R. E को बोलते हैं ई एम एफ, आई तो है करंट और आर है इंटरनल resistance. याद कर लो इसको, कॉपी पेन उठा लो, लिख लो। जब भी एग्जाम में terminal voltage पूछता है, terminal voltage पूछता है तो E minus I R, E minus I R. E क्या होता है? ये सेल का ई एम एफ जो लिखा है, यहां रख दो बारह, माइनस आई करंट कितना है वन और are internal resistance कितना है टू, बारह माइनस दो कितना आया ten volt. Terminal voltage, voltage है ना तो किसमें आएगा volt. E minus I R, resistance कौन सा रखना है सिर्फ इंटरनल। ई क्या रखना है जो यहां पे दिया है बारह माइनस एक हो गया दस वोल्ट, हो गया हो गया हो गया। Potential difference in six ohm resistor, इस रेजिस्टर में पूछा है पोटेंशियल डिफरेंस, इसको यहां बना ले, ये बना लिया। resistance कितना है सिक्स ओम, इसमें करंट कितना है वन एम्पियर। पूछा क्या है पोटेंशियल डिफरेंस, यानी V पूछा है, V is equals to I R. इसमें पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, पूरे सेल का नहीं, इसमें इसमें करंट कितना है वन, इसमें resistance कितना है six, V is equals to I R, one into six, answer कितना हो गया six volt. Last, energy spend per minute in four ohm resistor, इसकी बात करने लगे अचानक से फोर ओम रेजिस्टर की, तो मैं यहां से सब मिटा दूं।
चलते हैं फोर ओम रेजिस्टर पे और इसमें एनर्जी पूछी है, तो मैं पहले फोर ओम रेजिस्टर को यहां ड्रॉ कर लूं। ये रहा फोर ओम रेजिस्टर और ये इसका resistance और करंट कितना है वन एम्पियर। पूछा क्या है, एनर्जी स्पेंट पर मिनट। देखो एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है वी आई टी, वो आई थी वो आई थी। अच्छा V की जगह क्या रख सकते हो, I R, V is equals to I R into I into T. तो क्या फॉर्मूला बन गया, I square R T. Current पता है वन एम्पियर, are पता है फोर ओम, टाइम पता है पर मिनट, पर मिनट मतलब टाइम की वैल्यू कितनी रखेंगे वन मिनट, यानी कितनी रखेंगे सिक्सटी सेकेंड। तो टाइम की जगह सिक्सटी सेकेंड रख दो, resistance की जगह फोर रख दो, करंट की जगह वन रख दो और करंट का स्क्वायर। अब एनर्जी का जो आंसर है किसमें आएगा, जूल्स में, एस आई यूनिट में। तो एनर्जी का फॉर्मूला वो आई थी वी आई टी और वी की जगह I R, फिर इसको मल्टीप्लाई कर दिया, आई पता है, आर पता है, रख दिया। बोला समझ में आया? तो दो हज़ार सोलह में यही क्वेश्चन आया था, दो हज़ार सोलह का था सवाल, जल्दी जल्दी निपटाएं। अब चलते हैं दो हज़ार पंद्रह में जो सर्किट का क्वेश्चन आया उसको सॉल्व कर लेते हैं। तो I C S E दो हज़ार पंद्रह का क्वेश्चन जो सर्किट का हमारा दिया गया है वो रहा हमारे पास, आ, हा, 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 ये रहा। तो उसमें एक सेल दी है, सेल है इस बार टू वोल्ट की, और सेल के बगल में एक resistance लिखा हुआ है। सेल के बगल में अगर resistance लिखा है तो वो कौन सा resistance है, इंटरनल resistance. फिर आगे बढ़े, अब की बार एक एम मीटर लगा रखा है और एम मीटर ऐसे लगा रखा है और बोला है इसका resistance है जीरो पॉइंट एट ओम। फिर आगे बढ़े, फिर दो resistance लगाए हैं, दो resistance भी लगा दिए हैं, कोई बात नहीं, दो resistance भी लगा दिए हैं और resistance कितने हैं फोर पॉइंट फाइव ओम और नाइन ओम और जीरो पॉइंट एट। और ये कहानी है। पूछा है कि रीडिंग ऑफ एम मीटर क्या है, रीडिंग ऑफ एम मीटर पूछा है हमसे, और क्या पूछा है, potential difference across terminals of cell, potential difference across terminals of cell, इसका मतलब terminal voltage. Potential difference across terminals of cell, इसी को क्या बोलते हैं, terminal voltage. terminal voltage का फॉर्मूला अभी भी हम लोग फाइनल किए थे, E माइनस I R, मतलब करंट तो निकालना ही पड़ेगा। पहला पार्ट क्या है, रीडिंग ऑफ एम मीटर। अब एम मीटर, ये रहा एम मीटर, एम मीटर क्या रीड करता है, एम मीटर रीड करता है करंट, मतलब ओवरऑल एक ही चीज फाइंड करनी है, करंट। तो करंट कैसे निकलेगा, इस सर्किट को सॉल्व करके। देखो मान लो यहां से करंट निकला, तो ये करंट निकला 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 निकला, यहां पे करंट डिवाइड हो गया, इन दोनों में सेम करंट नहीं जाएगा, मतलब ये दोनों एक साथ नहीं है, अलग अलग है। मतलब ये कौन सा कॉम्बिनेशन है, पैरेलल। इसमें करंट बटेगा, फिर इसमें मिलेगा और फिर करंट वापस जाएगा। ये दोनों पैरेलल हैं तो इनका equivalent resistance one by R E is equals to one by four point five plus one by nine, L C M हो जाएगा नाइन क्योंकि इसका डबल है। फोर पॉइंट फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, वन को वन से क्योंकि नाइन है, थ्री बाई नाइन तो ये हो जाएगा वन बाई थ्री, और यहां से इक्विवेलेंट resistance कितना आएगा थ्री, मतलब इन दोनों की जगह resistance हो सकता है थ्री। अच्छा तो इन दोनों जगह थोड़ी देर के लिए मन में एज्यूम कर लो, ये मेरे पास दूसरे रंग का पेन है, है कि नहीं है, हाँ है। तो हम मान लेते हैं इन दोनों की जगह एक resistance यहाँ पे लगा है जिसका resistance कितना है three ohm. Imaginary, just imagine किया है कि ये दोनों resistance चले गए, इनकी जगह थ्री ओम। अब देखो जब यहां से चले तो एक resistance ये है, ये किसका resistance है, एमीटर। एमीटर किससे पता है, वायर से, तो वायर का कुछ ना कुछ resistance, तो जीरो पॉइंट एट ओम इसका, इन दोनों को हटा दिया, इनकी जगह कितना आ गया थ्री और वन पॉइंट टू इसका। ये तीनों किसमें हैं, सीरीज में है। किसमें है, सीरीज में है कि नहीं भाई? ये देखो ये ये सीरीज में एक ही लाइन चल रही है, तो इक्विवेलेंट resistance कितना होगा, R one plus R two plus R three, यानी zero point eight plus three plus one point two, तो ये कितना हो गया टू और थ्री फाइव, टू और थ्री फाइव ओम। तो इक्विवेलेंट resistance पूरे सर्किट का पूरे सर्किट का पूरे सर्किट का कितना है, फाइव ओम, ठीक है, पांच ओम है। अब सेल ने यहां से देखा तो सेल को नीचे कितना resistance दिखाई पड़ा, four point five, nine, three, zero point eight, नहीं, सेल को दिखता है इक्विवेलेंट resistance ऑफ सर्किट। कैसे निकाला, इन दोनों का इक्विवेलेंट निकाल लिया पैरेलल से, ये आया यहां लगाया, फिर हमने बोला ये तीनों resistance किसमें है, सीरीज में, तो इसको इससे जोड़ा, इसको जोड़ा, ये आया। अब सेल ने देखा इसको, अब हमें क्या निकालना है, करंट। तो बच्चों करंट निकालने के लिए V by are, current किसने दिया, सेल ने। सेल के पास टोटल कितना पोटेंशियल है, दो वोल्ट, और सेल को टोटल resistance कितना दिखा, फाइव, तो टू बाई फाइव कितना हो गया, point twenty, zero point four ampere. तो यहां से करंट निकला जीरो पॉइंट फोर, इसमें भी कितना गया जीरो पॉइंट फोर, यानी एमीटर की रीडिंग कितनी होगी, रीडिंग एमीटर की कितनी होगी, जीरो पॉइंट फोर एम्पियर। पहले टोटल resistance निकाला, फिर उसको टोटल पोटेंशियल से डिवाइड कर दिया। फिर क्या निकालना था, terminal voltage. terminal voltage का formula E minus I R. अगर बोले पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस सेल या बोले terminal voltage, दोनों का मतलब E minus I R. E की वैल्यू कितनी है टू, I की वैल्यू कितनी है जीरो पॉइंट फोर, are क्या है इंटरनल resistance, वैल्यू कितनी है वन पॉइंट टू। निकाल लेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे। E total E M F वो लिखा है two volt, I current zero point four, internal resistance one point two, तो टू माइनस ये कितना हो जाएगा फोर्टी एट, यानी four twelve twelve point four into कितना हो गया पॉइंट फोर एट, तो ये कितना हो गया one point one point one point one point one point one point अरे जो भी है कैलकुलेट कर ले, one point five two one point five two volt आ गया। तो इस तरह से सर्किट सॉल्व करना है। दो हज़ार सोलह भी ले लिया, पंद्रह भी ले लिया, अब क्या करें चौदह ले ले, हाँ भाई चौदह भी ले लेते हैं, एक क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते हैं, सर्किट सीख लेते हैं अच्छे से। तो let's go to question number two, question number from two thousand fourteen of the circuit, of the circuit from two thousand fourteen, two thousand fourteen, two thousand fourteen, two thousand fourteen. Circuit में कोई सवाल आया भी है कि नहीं आया है? हर साल तो सर्किट आता नहीं, अरे आता नहीं, अरे आता नहीं, अरे आता नहीं। टू थाउजेंड ट्वेल्व में आया, चलो ट्वेल्व का ले लेते हैं। टू थाउजेंड ट्वेल्व का क्वेश्चन, तो इसमें तो और लंबा सवाल है, वाह वाह मजा आ जाएगा इसको करने में तो। चलो भाई सेवन पॉइंट टू ओम, फिर एट, ट्वेल्व, फिर फिर क्या है, फिर यहां पे छह वोल्ट। अच्छा ये सेल लग गई छह वोल्ट की, इंटरनल resistance नहीं दिया। कैलकुलेट, पहला क्वेश्चन है इक्विवेलेंट resistance पूरे सर्किट का। अगला सवाल है टोटल करंट, और लास्ट सवाल है potential difference in seven point two ohm resistor, यानी ये भी एक हलवा सवाल है यार। तो करेंगे क्या, सबसे पहले निकालेंगे इक्विवेलेंट resistance. तो ये दोनों साफ साफ दिखाई पड़ रहे हैं पैरेलल में, तो one by R E is equals to one by eight plus one by twelve, तो एल सी एम हो जाएगा ट्वेल्व और एट का, ट्वेल्व और एट का ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो एट थ्री जा ट्वेल्व टू जा, तो फाइव बटे ट्वेंटी फोर, यानी इक्विवेलेंट resistance हो जाएगा ट्वेंटी फोर बटे फाइव, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी और फोर्टी, फाइव एट जा फोर्टी। इन दोनों की जगह थोड़ी देर के लिए अज्यूम कर सकते हैं हम, इन दोनों जगह थोड़ी देर के लिए अज्यूम कर सकते हैं हम, एक resistance लगा है फोर पॉइंट एट ओम का। अब यहां से करंट निकलेगा, इसमें जाएगा, इसमें जाएगा, वापस आएगा, इन दोनों जगह अज्यूम किया ये, तो ये ऐसे आया, मतलब ये और ये किसमें है, सीरीज में। तो इक्विवेलेंट resistance पूरे सर्किट का, पूरे सर्किट का कितना हो जाएगा, ये और ये किसमें हो गए, सीरीज, इन दोनों जगह ये आ गया, ये और ये सीरीज, सीरीज का formula R one plus R two, तो seven point two plus four point eight, seven four eleven और ये हो गया ट्वेल्व, यानी ट्वेल्व ओम। तो टोटल resistance कितना हो गया, ट्वेल्व ओम। तो पहला आंसर आ गया ट्वेल्व ओम। दूसरा है टोटल करंट। तो भाई करंट कैसे निकालोगे, करंट का फॉर्मूला क्या बताया, V by are. Cell का पोटेंशियल कितना है, छह वोल्ट, छह रख दिया। आर resistance कितना है, पूरे सर्किट का रखना पड़ेगा, ट्वेल्व ओम। भाई करंट कौन दे रहा है, सेल। सेल को पास कितना पोटेंशियल है, सिक्स, और सेल को कितना resistance दिखाई पड़ रहा है, ट्वेल्व। तो सिक्स बाई ट्वेल्व यानी वन बाई टू यानी पॉइंट फाइव एम्पियर। तो यहां से करंट कितना बाहर निकला, पॉइंट फाइव एम्पियर। ये बढ़ा आगे आगे, इसमें भी कितना करंट गया, पॉइंट फाइव एम्पियर। अगला क्वेश्चन है potential difference in seven point two ohm resistor. ये बना लिया मैंने सेवन पॉइंट टू ओम वाला resistance, ये हो गया resistance. करंट कितना है इसमें, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। पूछा क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस यानी V, V is equals to I R यानी point five into seven point two, तो इसका आधा यानी three point six volt. Solve हो गया। तो ये हो गए हमारे सर्किट सॉल्विंग के क्वेश्चन। फिर आते हैं कुछ क्वेश्चन हमारे वो ग्राफ वाले, ठीक, ग्राफ वाले सवाल, वो we versus आई, जैसे ये दो हज़ार सात में भी आया है, दो हज़ार सोलह में भी आया है। पहले दो हज़ार सोलह ले लेते हैं ना, क्योंकि सोलह आपका रिसेंट ईयर का है, इंटरेस्ट ज्यादा आता है आपको। ये रहा दो हज़ार सोलह। क्या सवाल दिया हमें, ये एक फिगर बनाया V versus I का, और ये बना दिया A, ये बना दिया सॉरी ये बना दिया B, ये बना दिया A। हमसे पूछा है दोनों में से पैरेलल कॉम्बिनेशन कौन सा है, which of the following is a parallel combination. दो कॉम्बिनेशन है, एक सीरीज है एक पैरेलल, मैच कराना है A और B से, कौन सा सीरीज है कौन सा पैरेलल। पहली बात सुनो, ये ग्राफ है क्या, V versus I का ग्राफ, इसकी ये जो चीज होती है इसको बोलते हैं स्लोप। बच्चों स्लोप का फॉर्मूला होता है y two minus y one upon x two minus x one. Y axis पे कौन है? पोटेंशियल, यानी V, और x axis पे कौन है? करंट। मान लीजिए इसकी स्लोप क्या दे रही है? V by I। देखो स्लोप क्या होती है? स्लोप होती है एंगल। अभी शॉर्ट में समझो, स्लोप होती है एंगल। ये इसकी स्लोप कम है और इस वाले की स्लोप ज्यादा। स्लोप निकलती कैसे है? y two minus y one upon x two. मतलब y पे कौन है? V, x पे कौन है? I। V by I, V by I क्या होता है? resistance. भाई v is equal to क्या होता है? I R। तो v by I क्या बनेगा? resistance. मतलब इस ग्राफ की जो स्लोप है, जो एंगल है, जो एंगल है, जो एंगल थीटा, जो एंगल है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? resistance. अब बताओ इन दोनों में से किसका एंगल ज्यादा है? B वाले का, है ना। Theta for B is greater than theta for A। जितना ज्यादा एंगल उतनी ज्यादा स्लोप, तो slope of B is greater than slope of A। अच्छा बहुत बढ़िया। अब स्लोप हमें क्या बता रही है? Change in y upon change in x। Y पे कौन चेंज होगा? V, x पे कौन चेंज होगा? I। यानी क्या बताएगी? resistance. तो इस ग्राफ की स्लोप बताती है resistance, मतलब resistance of B is greater than resistance of A। इस ग्राफ की स्लोप क्या बता रही है? resistance. इसकी स्लोप ज्यादा है मतलब इसका resistance ज्यादा होगा, तो B का resistance ज्यादा है, A का resistance कम। अब सवाल क्या है, कौन पैरेलल कौन सीरीज? तो याद रखो पैरेलल का resistance कम होता है, पैरेलल में लगाने पे resistance डिक्रीज करता है, resistance डिक्रीज करता है, और सीरीज में लगाने पे resistance इंक्रीज करता है। यानी सीरीज का resistance ज्यादा होता है और पैरेलल का resistance कम होता है। तो इन दोनों में से किसकी स्लोप ज्यादा है? इसकी इसकी स्लोप ज्यादा है, इसका resistance ज्यादा है। जिसका resistance ज्यादा है वो क्या बन जाएगा? सीरीज। जिसका resistance कम है वो क्या बन जाएगा? पैरेलल। कैसे कैसे निकालना बता दिया। अगर दो कॉम्बिनेशन है तो पैरेलल वाले का resistance कम होता है, कैसे पता चलेगा? इस ग्राफ की स्लोप से। स्लोप जिसकी ज्यादा उसका resistance ज्यादा, resistance ज्यादा मतलब सीरीज। तो ये सवाल आया था दो हज़ार सोलह में और यही सवाल दो हज़ार सात में आया था इन डिफरेंट फॉर्म। दो हज़ार सात में दो हज़ार सात में देखते हैं किस तरह से आया था, है ना। देखा वो सवाल है, let's see किस फॉर्म में पूछा था। ये हमें एक कॉम्बिनेशन दिया। मैं क्यों बोलता हूं लास्ट टेन ईयर सॉल्व करो, ये देखो एग्जाम्पल देख रहे हो, एक के बाद एक क्वेश्चन सब एक जैसे आ रहे हैं। पूछा इन दोनों में से कौन सा पैरेलल कॉम्बिनेशन है, which of the following is parallel. वही सवाल, इसमें से पैरेलल कौन है? ए की स्लोप कम है, बी की स्लोप ज्यादा है। Theta of B greater than theta of A, slope of B greater than बोलो स्लोप ऑफ ए। स्लोप ज्यादा है मतलब क्या ज्यादा है? Resistance of B greater than resistance of A. जिसका resistance ज्यादा कौन सा कॉम्बिनेशन? सीरीज। और ए क्या हो गया? पैरेलल। तो जब भी वी आई ग्राफ हो जिसकी स्लोप ज्यादा होती है उसका resistance ज्यादा होता है, और resistance ज्यादा किसका होता है? सीरीज कॉम्बिनेशन का। तो एक ही जैसे क्वेश्चन बार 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 रिपीट हो रहे हैं। अब बच्चों वाले क्वेश्चन ले लेते हैं जिसमें वायर को खींचते हैं, दबाते हैं, लेंथ तोड़ते हैं, काटते हैं, उस टाइप क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं लास्ट में। तो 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 हम्म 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 चलो ये वाला मिल गया, ऐसा डिस्कस कर देता हूं। चलो दो हज़ार चौदह का सवाल है, देखो थोड़ा लेंथ वगैरह पे है कि हमसे पूछा है पहली चीज ओमिक रेजिस्टर क्या होता है, वेरी इंपॉर्टेंट। ओमिक रेजिस्टर क्या होता है बच्चों? ओम्स लॉ क्या होता है? ओम्स लॉ, ओम्स लॉ क्या होता है? V is equals to I R या V is directly proportional to I, provided temperature, pressure, ये सब चीजें कांस्टेंट रहें तो पोटेंशियल डिफरेंस करंट को प्रोपोर्शनल। जो रेजिस्टर जो रेजिस्टर फॉलो करे, किसको फॉलो करे? ओम्स लॉ को। जो इस चीज को फॉलो करे उसको बोलते हैं ओमिक रेजिस्टर। आपके सिलेबस में जितने भी मेटालिक कंडक्टर हैं, जितने भी मेटालिक कंडक्टर हैं लाइक कॉपर, लाइक सिल्वर, ये सब क्या होते हैं हमारे ohmic resistor, which follow Ohm's law. V is directly proportional to I, मतलब V versus I का ग्राफ बनाए तो क्या बने? Straight line, because V is directly proportional to I। तो ऐसे रेजिस्टर जो ओम्स लॉ को फॉलो करे उसको बोलते हैं ओमिक रेजिस्टर। इसके बाद लेंथ वाले क्वेश्चन जो मैं आपसे बोल रहा था कि resistance की लेंथ ऐसी, एरिया ऐसा, तो क्या होगा? तो हमसे बोला हमारे पास दो कॉपर के वायर हैं, two copper wire of same length, one thick one thin। ठीक, अब पूछा है तो हम लोग बना लेते हैं दो कॉपर वायर जिनकी लेंथ सेम है, एक थिक है एक थिन है, और लेंथ दोनों की क्या है? सेम है। अब पूछा है किसका resistance ज्यादा होगा और किसका स्पेसिफिक resistance ज्यादा होगा, किसका resistance ज्यादा और किसका स्पेसिफिक resistance ज्यादा। बच्चों resistance का फॉर्मूला क्या होता है? resistance का फॉर्मूला होता है R is equals to rho L by A। Resistance rho पे डिपेंड करता है, लेंथ पे डिपेंड करता है, एरिया पे डिपेंड करता है। दोनों की लेंथ क्या है? सेम, पर दोनों का एरिया क्या है? डिफरेंट। इसका एरिया ज्यादा, एरिया ज्यादा तो resistance कम, यानी इसका resistance क्या होगा? लेस। क्यों भाई? क्योंकि इसका एरिया ज्यादा, एरिया ज्यादा तो resistance कम। तो पहला आंसर तो हो गया resistance ज्यादा किसका होगा? थिन वायर का। पतले वायर का resistance ज्यादा होता है। घरों में जब हम लोग को कोई, जैसे मान लो जब हम लोग को कूलर वगैरह चलाना हो, हीटर वगैरह चलाना हो, तो हम मोटा तार लेते हैं। क्यों मोटा तार लेते हैं? ताकि resistance कम रहे। पतला तार जो होता है वो खराब होता है, इसलिए तो पतला तार सस्ता मिलता है। पतले तार का resistance ज्यादा, दिमाग में याद करने के लिए थिन वायर का resistance ज्यादा, मोटे तार का resistance कम। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बाहर घर के कैसे तार लगाते हैं? मोटे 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 तार का resistance क्या होता है? कम होता है। हो गया। दूसरा स्पेसिफिक resistance. स्पेसिफिक resistance का एक नाम और है, वो है रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी और सिंबल है रो, ये जो लिखा हुआ है रेजिस्टिविटी रो। बच्चों रो जो होता है रेजिस्टिविटी, ये सिर्फ और सिर्फ मटेरियल पे डिपेंड करता है, मटेरियल पे डिपेंड करता है।
रेजिस्टिविटी ना किसी और चीज पे डिपेंड नहीं करती, दिमाग से निकाल दो, लेंथ पे, एरिया पे, किसी पे नहीं डिपेंड करती है, मटेरियल पे और टेम्परेचर पे, टेम्परेचर पे भी डिपेंड करती है, पर बेसिकली किस पे डिपेंड करती है, मटेरियल पे। तो भाई दोनों किससे बने हैं, कॉपर। ये भी किससे बना है, कॉपर से। ये भी किससे बना है, कॉपर से। तो दोनों की रो मतलब रेजिस्टिविटी मतलब specific resistance will be same, change नहीं होगा। रेजिस्टिविटी लेंथ वगैरह पे डिपेंड नहीं करती। जैसे मैं आपसे पूछूं, मेरे पास बाल्टी भर पानी है, मेरे पास चम्मच भर पानी है, बाल्टी भर चम्मच भर, इसमें से डेंसिटी किस पानी की ज्यादा है? दोनों की सेम है। डेंसिटी किस पे डिपेंड करती है, मटेरियल पे। तो वैसे ही रेजिस्टिविटी होती है या specific resistance, R is equals to rho L by में रो कांस्टेंट होता है, rho is a constant, constant of a material. जब तक मटेरियल चेंज नहीं होगा रो चेंज नहीं। तो दो वायर की लेंथ अलग हो, एरिया अलग हो, resistance अलग हो सकता है, पर अगर दोनों कॉपर के बने हैं तो दोनों की रेजिस्टिविटी will remain same. ठीक। अच्छा, अब वो ले लेते हैं जिसमें लेंथ खींचने का बढ़ाने वाला होता है। ठीक, जैसे हमसे बोला जैसे हमसे बोला कि एक वायर है of resistance three ohm and it is stretched to twice its length, stretched to twice its length, तो नया resistance बताइए, न्यू resistance, क्या resistance चेंज होगा कि नहीं चेंज होगा? तो हमारे पास एक वायर था, ये इसकी लेंथ L है, एरिया A मान लो, लेंथ कितनी है L, area कितना मान लिया A, और इसका resistance कितना दे रखा है थ्री ओम। अब इसको आपने खींच दिया, जब बच्चों इसको खींचोगे तो ये लंबा तो होगा पर साथ में पतला भी हो जाएगा, होगा कि नहीं? जब खींचोगे तो लंबा तो होगा और पतला भी। Stretch to twice its length, तो लेंथ कितनी हो गई टू एल, डबल हो गई। जब खींचोगे तो एरिया कम, तो अगर लेंथ डबल होगी तो एरिया हाफ होगा, लेंथ ट्रिपल होगी area A by three, length चार बार बढ़ेगी area A by four. Volume conserve रहना चाहिए, इसका वॉल्यूम L into ए, इसका volume two L into A by two, volume same रहना चाहिए। इसलिए अगर लेंथ को डबल करोगे तो एरिया हाफ, लेंथ को ट्रिपल करोगे तो एरिया ए बाई थ्री, और इसको चिपका के दबा के दबा के इसकी लेंथ को आधा कर दें, है, इसको दबा के लेंथ को आधा कर दें तो ये मोटा हो जाएगा। जैसे लेंथ एल बाई टू तो एरिया हो जाएगा टू ए, खींचोगे तो एरिया कम होगा, दबाओगे तो एरिया बढ़ेगा। बहुत बढ़िया, तो एरिया हो गया ए बाई टू। अब हमसे पूछा है इसका resistance कितना होगा, कितना होगा, तो फॉर्मूला लिख लो resistance का। resistance का फॉर्मूला क्या होता है, R is equals to rho L by A, लिख सकते हैं। आर की वैल्यू कितनी दे रखी है यहाँ पे, three, three is equals to rho L by A, three is equals to rho L by A. अब देखो दोनों वायर का मटेरियल तो चेंज नहीं होगा क्योंकि उसी वायर को खींचा है, तो मटेरियल will remain same, और मटेरियल सेम होने से क्या चीज सेम हो गई, रो सेम। अब यहां का resistance R dash is equals to rho, length कितनी हो गई टू एल, एरिया कितना हो गया A by two, A by two ऐसे लिख सकते हैं, ए बाई टू, ये टू ऊपर चला जाएगा, four times of rho L by A, और रो एल बाई ए की वैल्यू कितनी है थ्री, यहां पे रख दो, यानी फोर टाइम्स ऑफ थ्री कितना हो गया बारह ओम। तो नए वायर का resistance कितना होगा बारह ओम।
समझ में आया कैसे करना है? इसमें सीधा दिमाग मत लगाना कि लेंथ डबल करने पर resistance डबल होगा, लेंथ खींचने पे एरिया कम होगा। और are dash निकालने का तरीका rho two L upon A by two, four rho L by A, और यहां से R is equals to rho L by A, R.